नन स्टॉप रैंडम आमेजिन स्टाट्स के बारिश के लिए तैयार हो जाओ Western Digital जो स्टोरेज कमपनी है उसने एक बार सर्वे किया था है इंडिया के मोबाइल यूजर का इंडिया मोबाइल यूजर कमपलेंड करते हैं कि हमारा स्टोरेज फोन का बहुत जल्दी भर जाता है तो यह क्यों होता है तो उस कंपनी के सर्वे का रिजल्ट में फाइनली यह पता चला कि जो इंडिया में गुड मॉर्निंग आपको पता है नहीं कि पूरा वर्ल में पू स्टोरेज को अलनेसेसरी फिल करने का यह उस सर्वे से पता चला है एट्स रेली अमेजिंग फैक्ट नंबर फिफ्टीन तीन लोग पॉल आर्कर जॉन ओयल एसन लेई परणवेल यह तीनों 20 साल पुराने एक कैप जिसका अनाम था है ना उस पे बैठें और आप यकीन नह करोगे टिपिकल जर्नी कितना होता और को वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बनायेगा तो कितना किलोमेटर ट्रावल करेगा कुछ 1000 किलोमेटर दसहार किलोमेटर बट यह लोग 69,716.12 किलोमेटर कवर किये मतलब इतने किलोमेटर मैं आपको हजार बर बताया है ना कि धर्दी का जो अपने नोट किया है कि आउने कभी हम लोग सब रोए हैं रोने के बाद नाक गिला हो जाताओ आएलगा एक यहां कैसे चल जाता है तो बहुत लोग की सुछते है कि आशु का टेस्ट क्यों ने फिल होता है और आशु नाक पर कैसे चल जाता है क्या अंदर कोई कनेक्शन ने किया तो हां आशु के अंदर से आशु जो होता है वो आपके बांकी जगाओ पर जाता है जैसे नाक मूँ कभी कभी तो रोने के बाद रनी नोज यानि गिले नाक का यही करण होता है रशिया में एक ब्रिज है रसकी ब्रिज और इसका व्यू काफी फेमस है और जो बहुत ज़़ादा फॉग होता है तब शाम के वक्ति यह ब्रिज कुछ ऐसा देखता है इस ब्रिज का व्यू जो होता है शाम को यह देखने पैसा लगता है कि बादल के उपर तक पहुंच पर असल में नीचे वाला फॉगी है बटी जो व्यू एक काफी इंट्रस्टिंग है फैक्ट नमर्ट तुवेल इस पिक्चर को आप देखो क्या आप इस पर कोई सांप देख सकते हो कोई सांप दिख रहा है आपको इस पिक में सांप अपने आपको पतों में कामुफ्लाइ पते होते है वह इसलिए इतना रिफ्क होते है क्योंकि वहां पर जो सांप होते है वह अपना आपको कामुफ्लाइज कर देते है और अगर कोई जंगल में टूर कर रहा है तो उसे पता भी नीचलता कि यह कोई है तो इस पिक में आपको मैं खोजने के लिए दूँगा 10 सेक किया हुआ है चुपाया हुआ है बड़ी ही चलाखी से और इसका मेन मकसद होता है अपने दुश्मन से बचने का बचपन से अम लोग सब पढ़ते आ रहे हैं कि टेंपरिचर को सेल्सियस और फैरनाइट में मापा जाता है इंडिया में लोग जा अधर सेल्सियस डिग्री सेल्सियस यूज़ करते हैं और बहुत सरे कंट्रीज में फैरनाइट ही सबसे कॉमन है तो आपको पता है एक ऐसा प जाता है मतलब दोनों का सेम हो जाता है मैं क्विट से कह देता हूं माइनस 40 डिग्री सेल्सियस इकोल टू माइनस 40 डिग्री फैरनाइट पैक नमबर टेन यह जो पिक आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हो यह आज से 1680 यानि करीब 320 AD का रोम का सिटी का पिक है तो का जाता अपने स्क्रीन पर देख सकते हो कि रोम जो है हम लोग बहुत सुनते हैं कि हाँ रोम ऐसा था रोम से बहुत चीज़े आई है इन्वेंचन सुई है तो असल में यह बहुत आडवांस था और दोनों का अपने से देखो गे तो कहीं पर आपको ऐसा लगेगा नहीं के दुनो बहुत हार लोका हा इसी जितने आप अलग अलगव तर्टरल का सब्सक्रिकश था होता एसे इस चीज़े को मतलब प्लम kite छो में से एक है कि आपकन टॉम यह यह फैक्ट भी बहुत अमेजिंग है, दुनिया में अलगले टेट के ड्रॉइंग होते है, बहुतophone टेट का कला होते है, बहुत Proseक्रण का आँगए, कोईगए आप़र्बोर तो ऐसा होता ह MEMBER, कि आप अपने जमीन पे पर वह फ्लोर पर बना लोता है, आपको लेगा आप गिरना जाओ, 3D आर्टवर, बट एक तरीका का यह के स्पेशल आर्टवर्क होता है, इपॉक्सी आर्टवर्क, और इपॉक्सी आर्टवर्क जो है, यह अप अपने स्क्रीन पेदे को, यह रियलिम ऐसा लग रहा है कि कोई असल में कोई जगा है यह, कोई सुरांगे असल का, बट यह सिर्फ और सिर्फ घर में मौझूद, एक आर्ट है, जो कि इतना रियलिस्टिक है, कि आप सोच भी ने सकते हो, इस तरह के आर्टवर्क को कहते हैं, एपॉक्सी आर्ट, और यह 3D का भी next level है, एपॉक्सी याद रखना, E-P-O-X-Y आर्ट, एप अबरोड में करें, और बहुत लोग अबरोड जाते भी हैं, बट उनको अपने स्टडी एक्सपेंस जो होता है, उसके साथ साथ लिविंग एक्सपेंस भी जहलना पड़ता है, एजुकेशन एक्सपेंस को देखे हम लोग, तो स्टुडेंट को बहुत हुज अमांट देना पड़ता है बाहर से पढ़ने के लिए, अगर कोई Canada post graduate degree पाने के लिए जाता है, तो IDP के हिसाब से average cost जो होता है, वो होता है, Canadian dollar 17,000 से लेके 25,000 तक, यानि average ली रुपए में देखें तो 12-15,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 उसका तो अलगी ही साब है, तो all in all जो foreign से MBA degree या फिर ऐसी कोई degree पाना चाहते हैं, उनका ये dream पूरा नहीं हो पाता अकसर, and जो ये cost वाली बात मैं आपको बड़े reasons में से देखा जाये तो, but मैं आपको यहाँ पे aware करना चाहूँगा अप grad के बारे में, अप grad के through, आप literally, इंडिया में अपने घर पे बैठे बैठे, फोरें रिनोर्ड उनिवर्सिटी से अपना MBA degree हासिल कर सकते हो, इंडिया के इतने सारे students and working professionals अपना MBA degree आजकल online ही कर रहे हैं, तो आप चू रुके हो, बहुत लोग कोर्स online कर रहे हैं, and कई हो का placement भी online ही हो रहा है, अप grad के आपक management, Amrita University, IMT, OP General, आपको ऐसे कई सारे options मिल जाते हैं, इस specialization में आपको finance, marketing, leadership, digital marketing, analytics, general management, HR, ऐसे कई specialization का options भी मिल जाते हैं, Dakin Business School से आप Global MBA कर सकते हो, Jindal Global Business School से आप Digital Finance and Banking में MBA कर सकते हो, and बाकी options को भी आप अपने screen पे देख पा रहे होंगे, ये अगर आप देखो तो एक बहुत बड़ी transformation, अप grad ने लाया है, कि आप literally घर पे ही अपना degree हासिल कर सकते हो, किसी भी arena में जो already thrive कर रहा है, उससे better अप grad पे मिलती है, अप grad पे आपको industry के जो leaders है, उन से सीखने का मौका मिलता है, I will highly recommend you to sign up for upgrade, and check out various MBA programs from top universities, upgrade app का link आपको नीचे video description के top पे मिल जाएगा, so go and download it now, तो अब आते हैं अपने next fact पे, fact number six, अपने bird flocking के बारे में जरूर सुना होगा, जो bird एक साथ जुन बना लेत है, scientifically एक communication का तरीका होता है, तो कभी-कभी जंगल में super rare views मिलता है, जैसे देखो यह ऐसा, कि यह literally पूरा का पूरा जुन्ड मिला के बड़ा bird बना दिया है, आसा मैंना पको पहले भी दिखाया है, बट main बात है कि, ऐसे जो photos होते हैं, जातर photoshop होते हैं, but actually deep jungle में हम लोग ज सियाचीन ग्लेशियर है, वो वर्ल्ड का सबसे coldest और सबसे highest और सबसे ठंडा और सबसे उचा बैटल फील्ड है, आर्मी का, यहां के temperature के बारे में सोच पाना भी बहुत मुश्किल है, अठरो हजार फीट के altitude में मौजूद है यह जगा, और विंटर में यहां माइन साह डि उस पर से volcano आ रहा है, और ऐसा लग रहा है कि जो milky way galaxy दिखता है चाहर से दूर बहार, जहां होतना electric lights नहीं होती है, तो यह ऐसा लग रहा है, जिसे वो वॉलकैनो से ही milky way galaxy लिकल रहा है, इस टाइप का view बहुत rare होता है, fact number 3, अगर आप फिडन चले जाओ, तो वहां के ज इसमें map दिया रहता है कि आप आगे जाके कहां जाओगे तो क्या मिलेगा, और यह स्वीडन में बहुत यूनिक सी चीज है, जो कि स्वीडन में बहुत जादा मातरा में पाई जाती है, वहां की super malls में, fact number 2, इस पेन में ग्रैंडा नाम का जगा है, और वहां का जो प्लेस view है, वह दुनिया के सबसे amazing views में से एक है, आप देख सकते हैं उस जगा का एक shot, किसी movie के सीन से कम नहीं लग रहा है, literally, यह सबसे unique views में से एक है, एक place का, fact number 1, sim card का एक कोना कटा हुआ क्यों होता है, क्या कि sim card पुराने जब नामा की चीज होता है, कि mobile नामा की चीज होता ह यह समें लगा दो, दूसरे से बात कर पाओगा कितनी भी दूर, जब इनाय ने आया था ना, तब शुरू में, actually, sim normal rectangle होता था, cheap है, normal square बना उसमें क्या है, but, mobile phone में जब उसे consumer से fit करते थे हैं, तो अधर square रहेगा, तो पता थोड़ी चलेगा कि किस side लगेगा, हर एक mobile में तो अलग अलग जगा पे होता है, और किसी में ऐसे लगाने कर रहेगा, किसी में ऐसे लगाने कर रहेगा, तो कौन side क्या है, ये लोगों को confusion होने लगा, और आपको सुनने में एक normal सा confusion लग रहा हुगा, एक बड़ी बात थोड़ी है, but, जब cases हद से ज़्यादा बढ़ने जाए, और मोबाइल में भी वो सिम ट्रे ऐसे बनाया गया तक अब इसी हो गया लोगों को, अब confusion नहीं होता है, अब आरांग से लगा लेते हैं, तो ये सबसे मेन रिजन था इसको करने का, बहुत फ़नी सा रिजन है, पट यही रिजन था, अब तो माइक्रो सिम आ गया है और आप इसीम भी आने वाला है, इसीम तो बहुत मस्त चीज है, मतलब आपको सिम नहीं खरीदना होगा, अब के मोबाइल में एक सिम रहेगा, और उसमें आप नंबर आसाइन करोगे, और जब नंबर पदलोगे, तो उसी पहले से मौजूद सिम पे कोई और नंबर आसाइ को चेक आउट जरूर करना, अपग्रैड अपका लिंक निचे डेस्क्रिप्शन के टॉप में मौजूद है, डाउनलोड इट नाओ, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करना, कैसा लगा वीडियो, और चैनल को स्ब्स्ट्राइब करके बेल आइकन जरूर अन कर लेना, थांक यू सो मच फोर वाचिंग दिस वीडियो,